Hey everyone, welcome back to Learn Mass Communication. Myself Priyanka. So Delhi School of Journalism का जो एग्जाम होने वाला है उसकी हम प्रिपरेशन कर रहे हैं। जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बन सकते हैं वो हम इसमें कवर कर रहे हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले कल मुझसे कई बच्चों ने पूछा कि हम कौन से एग्जाम्स के लिए इन्हें देख सकते हैं। बहुत सारे एग्जाम्स के उन्होंने नाम बताए, तो आप हर वो एग्जाम के लिए इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो जिसमें जीके पूछा जाता है, क्योंकि इसमें जीके के जितने भी कॉमन फैक्ट्स हैं, जिसमें कॉमन जीके क्वेश्चंस आता है, ना कि बहुत ज़्यादा डीप जो स्टैटिक जीके होती है वो आप इससे कवर आउट कर सकते हो। तो ये सभी एग्जाम्स के लिए जो है यूज़फुल है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप किसी भी क्वेरी के लिए मुझे डीएम कर सकते हो Instagram पे, और इसका पीडीएफ आपको Telegram पे मिलेगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज हम स्टार्ट करेंगे साइंस के क्वेश्चन से कि वायरसेस जो होते हैं उनसे किस टाइप की डिसीजेज होती हैं, कैसा क्वेश्चन बनता है एग्जाम में। आपको किसी भी डिसीज़ का नाम दे दिया जाएगा, फिर पूछा जाएगा कि इसको मतलब ये कौन सी चीज़ से होती है, वायरस से होती है, बैक्टीरिया से होती है, प्रोटोजोआ से होती है। तो इस तरीके से हमें उनके नाम याद होने चाहिए कि वायरस से कौन सी बीमारियां होती हैं, बैक्टीरिया से कौन सी बीमारियां होती हैं, प्रोटोजोआ से कौन सी बीमारियां होती हैं, ये एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो वायरसेस जो होते हैं उससे कौन कौन सी बीमारियां होती हैं? Measles, German measles, mumps, dengue. Dengue किससे होता है? वो वायरस से होता है और ये फीमेल एडीज मॉस्किटो के काटने से होता है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन से मॉस्किटो के काटने से डेंगू फीवर होता है, तो दैट is Aedes mosquito काटने से आपका डेंगू फीवर होता है। उसके अलावा हर्पीज जोस्टर जो है वो वायरस से होता है, स्मॉल पॉक्स आपका वायरस से होता है, रेबीज आपका वायरस से होता है, कॉमन कोल्ड्स हो गया और इन्फ्लुएंजा, ये सब चीज़ें आपकी वायरस से होती हैं और ये सब वायरस की डिसीजेज हैं। तो ये सारे नाम आप याद रखिएगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट वही नेम्स हैं जिनमें से क्वेश्चन बन सकता है वायरस से लेकर। नेक्स्ट है बैक्टीरिया। बैक्टीरिया से कौन कौन सी डिसीज होती हैं? तो टाइफाइड, ट्यूबरक्लोसिस जिसे हम टीबी बोलते हैं, cholera, diphtheria, bacterial meningitis, tetanus, gonorrhoea या फिर सिफिलिस। ये जो बीमारियां होती हैं ये आपकी बैक्टीरिया की होती हैं। तो बैक्टीरिया के सेक्शन में आपको इन डिसीजेस का नाम याद रखना है। फिर प्रोटोजोआ की बात करें तो प्रोटोजोआ में सबसे इंपॉर्टेंट जो आती है वो मलेरिया होती है, वो प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ से होती है। प्लाज्मोडियम का नाम भी आपको याद रखना है। और ये कौन से मॉस्किटो से होता है? ये फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो के काटने से जो है आपको मलेरिया होता है। मीन्स जो भी मादा मच्छर होते हैं, जो फीमेल मॉस्किटोज होते हैं, उनके काटने से ही जो है मलेरिया और डेंगू होता है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। फिर गिंगवाइटिस जिसे हम पायरिया भी बोलते हैं, ये भी प्रोटोजोआ से होता है। जो गम ब्लीडिंग वाली जो प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, डिसीज हो जाती हैं, वो आपकी प्रोटोजोआ से होती है। इंसोमेनिया, सोने की बीमारी मीन्स नींद नहीं आना जो होती है उसको हम इंसोमेनिया बोलते हैं। डायसेंट्री जिसे हिंदी में शायद पैचेस बोलते हैं, ब्लैक फीवर काला जार जिसे बोला जाता है, फंगल इन्फेक्शन दांत खाज जो भी हो जाते हैं फंगल इन्फेक्शन, ये सब जो होते हैं ये आपके प्रोटोजोआ से होते हैं। तो ये तीनों ही जो वायरस हो गया, बैक्टीरिया हो गया, प्रोटोजोआ हो गया, इन सभी बीमारियों को नाम आपको याद रखना है और ये भी याद रखना है कि कौन सी बीमारी किस चीज़ से होती है, क्योंकि एग्जाम्स में पूछा जाता है। फिर अब हम पढ़ेंगे important first incidents of world, मतलब विश्व में पहली बार जो घटित हुआ है, जो इम्पोर्टेंट इंसिडेंट है वो जो एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं वो हम अब इसमें कवर अप करेंगे। तो पहला question, first women to win Nobel prize, पहली विमेन विश्व में जिसने नोबेल प्राइज जीता था वो है आपकी मैडम क्यूरी। फिर first university of the world, हमारे विश्व की पहली यूनिवर्सिटी कौन सी है, विश्वविद्यालय कौन सा है, वो है आपकी Takshashila university. Third question, first women chairman of United Nation Organisation, UNO की पहली विमेन चेयरमैन कौन बनी थी, वो बनी थी आपकी Vijay Lakshmi Pandit. First country to build constitution, संविधान लागू करने वाला पहली आ, मतलब पहला देश कौन सा था, वो है आपका यूएसए, दैट इज अमेरिका। फिर first country to start national anthem, national anthem राष्ट्रीय गान जो है आपका वो कौन सी देश ने स्टार्ट किया था, वो किया था आपका जापान ने। फिर first country to start paper currency, paper के जो करेंसी है, जो मुद्रा है, पेपर मुद्रा, वो स्टार्ट करी थी आपकी चाइना ने। First country to adopt national flag, राष्ट्रीय फ्लैग, राष्ट्रीय झंडा, राष्ट्रीय ध्वज जिसे बोलते हैं, वो पहला देश किसने अपनाया था, वो था आपका डेनमार्क। फिर first country to start civil services, civil service start करने वाला पहला देश वो है आपका चाइना। फिर first country to print a book, means पुस्तक मुद्रित करने वाला, पहली बुक छापने वाला, तो जो जिसने पहली बुक प्रिंट करी थी वो कौन सी पहला देश था, तो वो था आपका चाइना। फिर इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल बुक्स पढ़ेंगे इंडिया की। तो पहली जो बुक है वो हमारी अर्थशास्त्र है। अर्थशास्त्र जो है आपकी चाणक्य, जिसे हम जिन्हें हम कौटिल्य के नाम से जानते हैं, विष्णुगुप्त के नाम से भी जानते हैं, उन्होंने ये बुक लिखी थी। एक पब, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की जो है किताब है अर्थशास्त्र। दूसरी किताब है अष्टाध्यायी। अष्टाध्यायी जो है ये आपकी पाणिनि ने लिखी है। Third book is Indica. Indica लिखी है आपकी मेगस्थनीज ने, जो चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में आए थे, सेल्यूकस निकेटर ने इन्हें भेजा था, तो इन्होंने जो है ये इंडिका बुक लिखी है। उसके अलावा मेघदूत या फिर कुमार संभवम, ये जो बुक लिखी है ये आपकी लिखी है कालिदास ने। फिर अभिज्ञान शकुंतलम जो है ये किताब भी आपकी कालिदास ने लिखी है। मुद्रा राक्षस ये जो है विशाख दत्त ने लिखी है। Half a life, half a life ये बुक आपकी लिखी है वी एस नायपॉल ने। कामसूत्र बुक जो लिखी है वो वात्स्यायन ने लिखी है। राज तरंगनी आपकी कलहन ने लिखी है। तो ये जो हम बुक्स कर रहे हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हर्षचरित्र कादम्बरी ये बुक लिखी है आपकी बाणभट्ट ने। पंचतंत्र ये आपकी बुक है, विष्णु शर्मा ने किताब लिखी है। गीत गोविंद जयदेव की किताब है। पृथ्वीराज रासो चंद्रवरदाई ने लिखी है। स्पीड पोस्ट शोभा डे ने लिखी है। और शाहनामा जो है वो फिरदौसी ने लिखी है। आईने अकबरी आपकी अबुल फजल ने लिखी है। बाबरनामा बाबर ने लिखी है। अकबरनामा अबुल फजल ने लिखी है। हुमायूं नामा ये आपकी गुलबदन बेगम ने लिखी है। मिलिंद पन्हो जो है वो नागसेना की किताब है। बुद्ध चरितम अश्वघोष ने लिखी है। पत्थर पंचली ये बंदोपाध्याय ने लिखी है। मालगुडी डेज और गाइड ये जो किताब है आर के नारायण की बुक्स हैं। विनय पत्रिका ये गोस्वामी तुलसीदास ने लिखी है। फिर भारत भारती या साकेत ये दोनों किताब मैथिली शरण गुप्त ने लिखी हैं। वंदे मातरम आपकी बंकिम चंद्र चैटर्जी ने लिखे हैं। गाना इन्होंने लिखा है ये वाला। यंग इंडिया जो है महात्मा गांधी ने लिखी है। भारत एक खोज ये किताब है आपकी जवाहरलाल नेहरू की। फिर रीडिस्कवरी ऑफ इंडिया ये जो है मेघनाद देसाई ने लिखी है। फिर इटर्नल इंडिया माई ट्रुथ, मतलब इटर्नल इंडिया माई ट्रुथ ये आप दोनों किताबें किसने लिखी हैं? ये लिखी है इंदिरा गांधी ने। फिर इंडिया विंस फ्रीडम ये किताब लिखी है आपकी अबुल कलाम अबुल कलाम आज़ाद ने। फिर इंडिया डिवाइडेड ये बुक लिखी है आपकी रविंद्र प्रसाद ने। गीतांजलि आपकी बुक लिखी है रविंद्रनाथ टैगोर ने। और फिर गोदान हो गई, गबन हो गई या फिर कर्म भूमि हो गई, ये किताब लिखी है मुंशी प्रेमचंद ने। फिर आपकी my experiment with truth, my experiment with truth जो है ये बुक आपकी महात्मा गांधी की है। Wings of fire very important, काफी एग्जाम्स में पूछा जाता है। विंग्स ऑफ फायर जो है एपीजे अब्दुल कलाम आज़ाद की किताब है। इग्नाइटेड माइंड्स जो है ये एपीजे अब्दुल कलाम की बुक्स है, बुक है सॉरी। फिर माई प्रेसिडेंशियल ईयर ये आर के आर वेंकट रमन ने लिखी है। अ सुटेबल बॉय ये पिछली बार भी शायद पूछा गया था, सुटेबल बॉय जो है वो विक्रम सेठ ने लिखी है। फिर अब पैसेज टू इंग्लैंड ये किताब है आपकी नीरज सी चौधरी की। और ट्रेन टू पाकिस्तान ये लिखी है खुशवंत सिंह ने। फिर important books of world, world में जो इंपॉर्टेंट बुक्स है उनकी बात करें तो पहली बुक आती है द रिपब्लिक। द रिपब्लिक जो है ये प्लूटो ने लिखी है। हैरी पॉटर की जो सीरीज है वो आपकी जे के रोलिंग ने लिखी है। फिर दास कैपिटल ये भी कई बार पूछा गया, दास कैपिटल आपकी कार्ल मार्क्स ने लिखी है। फिर स्ट्रगल इज माई लाइफ ये लिखी है नेल्सन मंडेला ने। फिर ओरिजिन ऑफ स्पीसीज ये लिखी है चार्ल्स डार्विन ने। मदर इंडिया बुक है कैथरीन मेयो की। फिर पैराडाइज लास्ट या पैराडाइज रीगेन्ड ये दो किताबें हैं, दोनों ही लिखी हैं जॉन मिल्टन ने। द प्रिंस लिखी है मैकियावेली ने और पॉलिटिक्स लिखी है आपकी एरिस्टोटल ने। तो इन दोनों की जो कंपैरिजन है वो चाणक्य की जो किताब है अर्थशास्त्र, उससे इसकी कंपैरिजन की जाती है पॉलिटिक्स की और द प्रिंस की। फिर a tale of two cities ये बुक लिखी है चार्ल्स डिकेंस ने। A my life the road ahead ये बुक लिखी है बिल क्लिंटन ने। A passage to India is ये लिखी है ई एम फॉस्टर ने। Wealth of nation it is written by Adam Smith. Wealth of nation जो एग्जाम में पूछा भी जाता है। प्रिंसिपिया ये न्यूटन ने लिखी है, न्यूटन ने। फिर हैमलेट और ओथेलो ये किताबें हैं आपकी शेक्सपियर की। The fourth estate very important, Gregory Archer ने ये किताब लिखी है द फोर्थ स्टेट, इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि मीडिया को जो है फोर्थ स्टेट बोला जाता है, तो ये मीडिया पे है, तो आपके एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो मिडनाइट चिल्ड्रन जो है सलमान रुश्दी ने लिखी है, द ओडिसिटी ऑफ होप ये बुक है आपकी बराक ओबामा की, और अरेबियन नाइट्स लिखी है रिचर्ड बर्टन ने। फिर गुलिवर ट्रैवल्स जो है जॉनथन स्विफ्ट ने लिखी है, और वेकअप इंडिया एनी बेसेंट ने लिखी है। ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स होंगी विश्व की। तो आज के लिए इतने ही टॉपिक काफ़ी है, कल फिर हम किसी दूसरे टॉपिक को प्रिपेयर करेंगे। आप प्रिपरेशन करते रहिए। Thank you so much.